देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा एक छोटा सा Shopping Haul है, छोटा भी नहीं कह सकते, काफ़ी बड़ा ही है। और मुझे कुछ ऐसे बॉक्सेस भी मिले हैं, मैं आपको उनके साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए। और वीडियो की शुरुआत में अपने चाचू के लिए थैंक्स जो मुझे उन्होंने ला के दिए, क्योंकि मुझे बहुत टाइम से नहीं मिल रहे थे, बट उन्होंने मेरा ये काम पूरा करके दिया, तो एक बार उनके लिए इस वीडियो में थैंक यू ज़रूर बनता है। तो मैं दिखाऊंगी कि इस पूरे वीडियो में उन्होंने मेरे लिए क्या लेकर आए हैं और कितना बहुत बेनिफिट्स हैं। अगर आपको भी वो मिलते हैं तो आप भी उनको ज़रूर अपने गार्डनिंग में शामिल कीजिए। तो चलिए वीडियो को पूरा देखते हैं। Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए मैंने जो है कुछ शॉपिंग की है, एक Shopping Haul है जो मैं आपके साथ इसे शेयर कर रही हूँ। मैंने कुछ मेडिसिन्स ली हैं, कुछ plant है और मोस्टली तो मैंने स्टैंड वगैरह ख़रीदे हैं। और इसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि मैंने किस तरीके से ख़रीदे और कौन सा प्लांट्स भी मैंने एक लिया है। और बहुत सारी चीज़ें हैं, इस बार काफ़ी सामान जो है मैंने ख़रीद लिया है, तो वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रही हूँ। आई होप आपको पसंद आएगा। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो देखिए ये जो मैंने कुछ शॉपिंग की है मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए सबसे पहले तो मैंने कुछ स्टैंड्स भी लिए हैं, वो मैं आपको शेयर करूँगी। और मैंने तीन चार स्टैंड लिए हैं। देखिए इस पर तो मैंने जो है सामान लगा दिया है ताकि आपको अच्छे से दिख भी पाए कि किस तरीके से ये लग रहा है। तो सबसे पहले तो देखिए फंजीसाइड है एक साफ़ का, ये आप जानते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो ये ख़त्म हो जाता है तो इसे लेना भी ज़रूरी होता है। और ये मैंने जो है एट्टी रुपीज़ का लिया है, साफ़ का फंजीसाइड है। और दूसरा देखिए दो मैंने इस बार मेडिसिन ली है, ये पूरी तरह से ऑर्गेनिक है अपने प्लांट्स के लिए, प्लांट गार्ड करके। इसके वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि इन्हें किस तरीके से जो है यूज़ किया जाता है और क्या इनके बेनिफिट्स हमें plant को मिलने वाले हैं। और देखिए पूरी तरह से ये ऑर्गेनिक है, तो ये एक प्लांट गार्ड है और ये जो है एक प्लांट डाइट करके है और एक ये प्लांट गार्ड है। और एक के साथ ये थोड़ा फ्री का ऑफ़र चल रहा था स्कीम का बॉटल, तो ये है। और एक मैंने मेडिसिन ली है प्लानोफिक्स करके। अक्सर मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। देखिए मैंने बहुत सारे फ्रूट plant जो तेईस से चौबीस मेरे पास अब शायद और भी ज़्यादा हुए हैं। तो ये मैंने एक अक्सर प्रॉब्लम जो फ्रूट्स गिरने की होती है तो एक प्लानोफिक्स करके मेडिसिन आती है, इसलिए मैंने ख़रीदा है इस बार इसको। इसका भी किस तरीके से इसे यूज़ किया जाता है, क्या इसके बेनिफिट्स हैं, मैं पूरा आपके इस वीडियो में शेयर करूँगी। और ये देखिए ये जो है वर्मी कंपोस्ट, ये भी काफ़ी देखिए हमारे यूज़ आती हैं। और मैंने अभी पिछले जो Shopping Haul में बहुत सारे ये पैक्स ख़रीदे थे और मेरे इस बार काफ़ी यूज़ हो गए, क्योंकि मैंने जो बड़े-बड़े बिग कंटेनर्स लिए थे उनकी सॉइल जो मैंने रेडी की थी उसमें मेरे यूज़ काफ़ी ज़्यादा आ गए। तो देखिए ये तो मेरा कुछ सामान है। और ये मेरा एक plant, मेरा आप जानते हैं कि अगर मैं नर्सरी जाऊं और अगर मैं कोई फ्रूट plant ना लेकर आऊँ, हालांकि आप देखिए मेरे पास इतने सारे फ्रूट plant और अब मेरे terrace पर जगह भी नहीं बची है।
तो कोशिश करूँगी कि अब ज़्यादा ना ख़रीदूँ, बट बहुत सारे हो गए। और ये मैंने जो परचेज़ किया मेरा मैंगो का plant है और जो ये है आम्रपाली वैरायटी है, मेरे पास दशहरी था तो ये मेरा काफ़ी एक रिक्वायरमेंट में था। तो ये मैंने ग्राफ्टेड जो plant ख़रीदा है, इसको किस तरीके से ग्रो किया जाता है और ग्राफ्टेड plant में क्या क्या सावधानी रखनी है, काफ़ी वीडियो मेरे पास क्वेरीज आती हैं तो मैं इसके आपको वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। ये प्लांट्स जो है मुझे ढाई सौ रुपये का मिला है क्योंकि ये बारह मासी वैरायटी है। तो देखते हैं कि इसका क्या रिज़ल्ट मिलता है, क्योंकि plant को आप लगाने के बाद ही आपको पता चलता है कि क्या उसकी ग्रोथ होती है। क्योंकि मेरे पास जो दशहरी plant है उसका तो मुझे काफ़ी अच्छा जो है रिज़ल्ट मिला है। तो इस plant को भी हम देखते हैं हमें इसका कितना बेनिफिट मिलता है। तो ये प्लांट्स मैंने जो नर्सरी, इस नर्सरी से ख़रीदा है, तो ये काफ़ी मेरी शॉपिंग है। और देखिए स्टैंड मैं आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो मैंने कुछ स्टैंड लिए हैं इस तरीके से, इनकी हाइट भी काफ़ी अच्छी है और ये एंगल के बने हुए हैं। ये मैंने दो स्टैंड परचेज़ किए जो मुझे 800 पर पीस पड़ा है। और ये देखिए, क्योंकि इसको लगाने से थोड़ा सा क्लीन जो होता है, सफाई अच्छे से हो जाती है। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ इस तरीके से मैंने जो है एक स्टैंड यहाँ पर एक और भी है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये वाला स्टैंड भी है और ये इस पर मैंने जो है प्लांट्स लगा दिए और देखिए कितने अच्छे से। आपको मैं ये दिखा रही हूँ इस वीडियो में कि मैंने देखिए अभी मैंने इसका वीडियो भी शेयर किया था स्टैंड का, मैंने भी वहीं से आयुष नर्सरी से परचेज़ किए ये। तो देखिए जो मेरी स्टैंड है, कितनी बड़ी बकेट्स जो है इस पर रखी हुई है तीन। ये देखिए काफ़ी अच्छे से इस पर, क्योंकि एंगल का बना हुआ इसलिए मुझे इसी तरीके के पॉट्स चाहिए थे और स्टैंड चाहिए थे, सॉरी। मेरे पास ऑलरेडी भी जो है काफ़ी इस तरीके के स्टैंड है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से जो है मेरे इस, इस पर लग गए। तो दो मैंने ये स्टैंड लिए। अभी मेरी एक की रिक्वायरमेंट और है, वहाँ मुझे अपने एक्चुअल में साइज़ के हिसाब से नहीं मिल पाया। और देखिए फ्रेंड्स, ये वाला जो मेरा है सेकंड मैंने स्टैंड ख़रीदा है, ये इस तरीके से देखिए मैंने इसमें जो है देखिए प्लांट्स लगाने के बाद इस तरीके से मैंने जो मेरा रोज़ सेक्शन पूरा इस पर रख दिया है, यानी कि जो मैंने गुलाब के मेरे जितने भी प्लांट्स सब सारे एक साइड में हो गए हैं। तो ये देखिए इससे मुझे भी थोड़ा इधर उधर करना पड़ता था, स्पेस थोड़ा कम हो रहा था। तो ये दो का स्टैंड है, यानी कि एक इसमें ऊपर है, दोनों जॉइंट है, थ्री में भी आते हैं, टू में भी आते हैं। ये मैंने जो है बारह सौ का लिया है और ये देखिए मुझे काफ़ी पसंद आया और इस पर एक साथ मेरे सारे प्लांट्स जो हैं अरेंज हो गए हैं। तो ये देखिए बहुत अच्छे से जो है इसके अंदर ये ये स्टैंड मुझे काफ़ी रिक्वायरमेंट भी थी, क्योंकि क्लीन अप पूरा देखिए मोस्टली मैंने जैसे पहले ये स्टैंड बनवाए थे ये वाले सारे, और अभी मैंने जो टंकी के नीचे रखने के स्टैंड है वो भी आपके साथ शेयर किए थे, बट ये मैंने परचेज़ किए हैं, बने बनाए लिए हैं। तो ये देखिए ये स्टैंड भी मुझे काफ़ी पसंद आए और रेट वाइज भी काफ़ी अच्छे हैं क्योंकि हैवी हैं। देखिए सारे काफ़ी सारे पॉट्स रखे हुए थे यहाँ पर, अभी मैंने कुछ एक आपको दिखाने के लिए जो हटा दिए यहाँ से।
और देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने कुछ जो है सीवीड्स लिया है। आप जानते हैं कि मैं अपने गार्डन में सीवीड्स का काफ़ी यूज़ करती हूँ, तो ये भी मैं इस अपने अकॉर्डिंग ही मैं हमेशा लेती हूँ कि वहाँ पे मुझे जैसे नर्सरी में जो शॉप है वहाँ पे खुला मिल जाता है, तो मैं ढाई सौ ग्राम जितना भी मुझे ज़रूरत होती है तभी मैं उतना ही लेकर आती हूँ अपने एक दो महीने के हिसाब से। तो ये भी जो है एट्टी रुपीज़ पर के जी के हिसाब से मिल जाता है। तो काफ़ी अच्छा एक गार्डनिंग में इसका बहुत बेस्ट मुझे जो है रिज़ल्ट भी मिलता है और पूरी तरह से ऑर्गेनिक भी है, पेस्टिसाइड, फंजीसाइड, आपका फर्टिलाइज़र सभी का काम करता है। तो ये फर्टिलाइज़र भी बहुत ज़रूरी है अपनी आपके अपनी गार्डनिंग के लिए। तो ये मैं हमेशा जो है मुझे परचेज़ करना पड़ता है। और देखिए फ्रेंड्स, ये मैं आपको जो एक चीज़ दिखा रही हूँ वो मुझे बहुत टाइम से रिक्वायरमेंट थी और फाइनली जो है मुझे अब मिली है। तो ये देखिए बॉक्सेस भी मैंने जो हैं मैंने ख़रीदे नहीं, मैंने मंगवाए हैं और मुझे मेरे जो चाचू हैं उन्होंने ही ला के दिए हैं। तो मैं इस वीडियो के ज़रिए जो है स्पेशली उन्हें thanks भी बोलती हूँ कि ये मुझे काफ़ी टाइम से मुझे नहीं मिल रहे थे। अगर मुझे इस तरीके से मिल जाते तो जो मैंने एक दो क्यारियाँ ख़रीदी मैं शायद नहीं ख़रीदती। इसमें देखिए इनकी जो हाइट भी है वो काफ़ी अच्छी है, चौड़ाई भी इसमें बहुत अच्छे से जो कि वेजिटेबल ग्रो होती है। देखिए मैंने आपको इसमें किस तरीके से इसमें वेजिटेबल भी का परचेज़ अभी किए हैं जस्ट मैंने ये, मैंने बट आज ही मैंने इसमें जो प्लांट्स लगा दिए। तो देखिए प्लांट्स बहुत अच्छे से इसमें ग्रो होते हैं और काफ़ी अच्छे हैं। मैंने दो बॉक्सेस ये परचेज़ किए हैं और इनका जो प्राइस है वो हंड्रेड रुपीज़ है और बिल्कुल क्लीन है ये, मतलब पुराने नहीं है जो फ़िश वाले जो होते हैं, जो फ़िश मार्केट से आप लेते हैं वो नहीं है, ये पूरे नए हैं। तो हंड्रेड रुपीज़ का मुझे पड़ा, तो बहुत चीपेस्ट है और बहुत अच्छा जो ये पॉट है। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो है मेरा इसका, जैसे मैंने ये बॉक्स लिया, दूसरा बॉक्स है और देखिए मैंने इसे अपना फिलअप करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि आप जानते हैं टेरेस पर इन्हें भरना सबसे बड़ा काम है, तो थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए मैं धीरे धीरे करके यहाँ पर देखिए मैंने इसे फिलअप कर दिया। और देखिए प्लांट्स कितने अच्छे से, एक्चुअल में क्या होता है जब हम छोटे पॉट में हम गार्डनिंग करते हैं या वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं तो हमें थोड़ा सा जो उसकी चीज़ें वो भी वो प्रोडक्शन भी कम मिलता है। अगर इस तरीके से देखिए सब्जियों के लिए इस तरीके के बॉक्सेस मिल जाएँ तो बहुत बेस्ट होते हैं। तो ये दो पॉट्स मैंने जो परचेज़ किए हैं तो वो मुझे बहुत बेस्ट लगी। इतना एक तो सबसे बड़ी चीज़ ये कि एक बहुत ये ना तो आपका बारिश से ख़राब होता है ना पानी से ख़राब होता है और ना ही आपका सनलाइट जो होती है उसको ये ख़राब होता है। वरना जनरली कोई भी चीज़ हम लेते हैं, प्लास्टिक लेते हैं या मेटल लेते हैं, वो ख़राब हो जाते हैं पानी धूप से हमेशा कुछ ना, लेकिन ये बहुत लॉन्ग टाइम चलने वाले जो हमारे प्लांटर्स होते हैं। बस इतना ही है कि इन्हें बार बार अगर इतने बड़े पॉट है तो आप ज़रूर हम थोड़ा चेंज करेंगे तो दिक्कत होती है। तो ये मेरी एक छोटी सी शॉपिंग है जो मैंने आपके साथ शेयर की है। I hope आपको ये पसंद आएगी। और मैं मुझे काफ़ी चीज़ें ख़रीदनी थी तो मेरी भी काफ़ी सारे प्लांट्स तो बहुत सारे हो गए हैं और थोड़ा ये अक्सर हम जानते हैं जब भी हम शॉपिंग या हम गार्डनिंग करते हैं तो ये सब मेडिसिन्स होती हैं या कुछ हमारे organic fertilizers होते हैं और स्टैंड भी, ये सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट जो है हमारी चलती रहती है और वो तो कभी ख़त्म नहीं होने वाली। तो आपको मेरा अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.